Hi friends, welcome to Rambha magical kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ करवा चौथ की स्पेशल एक रेसिपी होती है मठरी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। मैंने ले लिया है एक कप मैदा। आप या तो कप से ले लीजिए या तो कोई कटोरी से आप ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ये कप से ही मेजर करना है। अब इसमें डाल देंगे फोर स्पून, जो घर में जो स्पून होता है उस स्पून से घी डालेंगे। आप तेल भी डाल सकते हैं, मैं आपको दिखाने के लिए कि ताकि आपको इजी हो जाए, स्पून से मैं जो घर का जो स्पून होता है उससे मैं डाली हूँ। तो फोर स्पून मैंने इसमें घी डाल दिया। अब इसको मिक्स करके मोयन अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे। देखिए ये लड्डू बन गया। अब इसमें पानी डालेंगे। तो मैंने एक चौथाई कप पानी लिया है। अब इसको गूँथेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी दे करके इसको गूँथेंगे। अगर एक बार में ही दे देंगे तो आपका जो डो है अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा दे करके इसको मिक्स करते हुए इसको डो बना लेंगे। टाइट डो ही रखेंगे। तो देखिए मैंने पानी डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से मिला करके देखिए ये डो बिल्कुल बन चुका है। अब इसको आप दस मिनट के लिए छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं तुरंत बना रही हूँ। तो देखिए मैंने पांच लोइया बना लिया, यानी पेड़ा बना लिया उसका। और इसको अब एक पेड़े को, मतलब लोई जो बनाया है मैंने, उसको बेलेंगे। अब इस तरह से एक कटोरी लेंगे। आप कोई भी कटोरी लें, ज़रूरी नहीं कि ग्लास वाला ही कटोरी लेंगे, कोई भी कटोरी इस तरह का जिस शेप में बनाना चाहते हैं उस शेप में आप ले लीजिए। और या तो आप बेल करके केवल बनाएंगे तो भी अच्छा लगेगा, लेकिन थोड़ा सा काटने से अच्छा लगता है देखने में, इसलिए मैंने इस कटोरी से इस तरह से कट कर लिया है। तो देखिए कितना अच्छा देखने में लग रहा है। अभी अगर इसको अभी तलेंगे तो ये पूरा जो है पूड़ी जैसा फूल जाएगा। तो आप इसको या तो फोक से या तो कोई भी, या चाकू से या कोई भी इस तरह से किसी चीज़ से आप होल कर सकते हैं। देखने में भी अच्छा लगता है और ये फूलेगा भी नहीं। आप दोनों साइड से भी कर सकते हैं ताकि दोनों तरफ अच्छा लगे देखने में। तो एक मठरी का ये बन चुका है। अब दूसरा बेल लेंगे। देखिए इस तरह से बेल करके, या तो आप राउंड बेल करके ऐसे ही होल करके इसको छोड़ दीजिए, और या तो आप कट, एक कटोरी से आप कट करके भी बना सकते। तो इस तरह से मैं दूसरा भी मठरी को कट कर लिया है, यानी बेल करके तैयार कर लिया। अब इसको भी फोक से होल कर लेंगे ताकि ये फूले नहीं। देखिए देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है।
और ये फूलेगा भी। देखिए दो मैंने बेल करके तैयार कर लिया, इसी तरह से सारे को बेल लेंगे। तो देखिए मैंने कुछ का कुछ को कट करके यानी कटोरी इसका शेप में आ, कट करके बेला है और कुछ को ऐसे ही बेल लिया है। इधर मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था, ये गरम हो चुका है। अब इसमें मठरी डाल देंगे। इसको लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे जब तक कि गोल्डन नहीं हो जाए। लेकिन मैदा का है तो उतना ज़्यादा गोल्डन नहीं होगा। अगर आप हाई फ्लेम पे इसको फ्राई कर लेंगे यानी तल लेंगे तो आपका जो मठरी है उतना कुरकुरा नहीं बनेगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसलिए लो फ्लेम पे इसको फ्राई कर लें। तो देखिए मैंने दोनों तरफ से इस तरह से पलट पलट के फ्राई कर लिया। एक बार और पलट लेंगे। फाइव टू सिक्स मिनट इसको फ्राई होने में टाइम लग जाते हैं। तो अब ये हो चुका है, अब इसको निकाल लेंगे और जो बाकी बचे मठरी है उसको भी तल लेंगे इसी तरीके से। अब देखिए मैंने एक पैन दूसरा ले लिया है चाशनी बनाने के लिए और उसमें आधा कप चीनी डाल देंगे, क्योंकि एक कप मैदा है तो आधा कप चीनी डाला है मैंने और उसका हाफ डालेंगे पानी और इसको तीन तार की चाशनी बनाने तक इसको पकाएंगे। जैसे आप शक्करपाले वगैरह बनाते हो तो कोट हो जाता है ऊपर से, इस तरह का चाशनी बनाएंगे इसको। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए लगभग ये तीन तार का चाशनी हो चुका है। ये कटोरी में देख लेंगे, चेक कर लेंगे, निकाल लेंगे और उसको थोड़ा ठंडा करके देखेंगे कि ये जम रहा है कि नहीं। थोड़ा सा कुरकुरापन टाइप से भी लगेगा। आप थोड़ा देर छोड़ देंगे तो ये जम जाएगा। तो देखिए ये चाशनी बन चुका है और तो उसमें दो मैं दिख, डाल करके दिखा रही हूँ। इसको हाफ मिनट के लिए उलट पलट के चाशनी में डाल करके निकाल लेंगे। आप गर्म चाशनी में भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें नहीं है। तो हल्की सी ये गर्म है। अब इस, इसी तरह तरीके से सारे जो मठरी मैंने तल लिया है उसको सारे को चाशनी में कोट कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारे मठरी को कोट कर लिया है चाशनी में और इस तरह से आप ड्राई फ्रूट से या टूटी फ्रूटी से किसी तरीके से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये सारे मठरी बनके तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप सब्सक्राइब किए हुए नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको प्रेस करना नहीं भूलिए और जितने फ्रेंड और फैमिली हैं उनको सारे को शेयर करना नहीं भूलिए। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।